अगर वो ईमानदारी से पवित्र सब्जी और ठीक दामों में हमारे समाज को दे, एक राष्ट्र की सेवा उससे भी बन रही है। तो हमारा दो ही उद्देश्य रहता है, अपने परिवार की सेवा और राष्ट्र की सेवा। राष्ट्र में पूरा समाज आ जाता है। अब परिवार की सेवा का पोषण करना हमारा धर्म है। मैं परिवार की सेवा से ही तुम अपने आप को भगवान के चरणों में समर्पित कर देते हैं और जो भी कर्म करते हैं वो भगवान को समर्पित करते हुए नाम जप करते हैं, पक्का मानना ये बहुत बड़ी साधना हो गई गृहस्थी में, और इसी से काम बनेगा, काम इसी से बनेगा। अगर चार अगरबत्ती लगा दी, आधा घंटा आप पूजा में बैठ गए और इसके बाद जो कर रहे हैं उसमें ना भजन है ना भगवत भाव है, संसारिकता ही संसारिकता, मनमानी आचरण, तो हमें लगता है वो जीवन परिणाम में फाइनल में अच्छा नहीं आएगा। और वो एक मिनट पूजा गृह में नहीं बैठता, पर वो कोई नशा नहीं करता, किसी का अहित नहीं करता, खूब मेहनत करता है और नाम जप करता है और हर कर्म भगवान को समर्पित कर देता, निश्चित भगवत प्राप्ति हो जाएगी। हमारी बात को पकड़ लो, हाँ निश्चित भगवत प्राप्ति। अच्छा, गृहस्थी में यही पूजा, और देखो उस गीता जी का भगवान ने जो प्रादुर्भाव किया तो इसी बात का किया है। अर्जुन जी कह रहे मैं संन्यास लूंगा, और भगवान जी कह रहे तुम्हें अपने कर्तव्य कर्म को करना है। उस समय कर्तव्य कर्म छात्र धर्म से युद्ध है, तुम्हें कर्तव्य कर्म करना है, और जो संन्यास मार्ग तुम्हें अच्छी समय बात, बात तुम कर रहे हो वो तुम्हारे लिए उचित नहीं है, क्योंकि इस समय प्राप्त हुआ कर्तव्य कर्म ही तुम्हारे लिए मेरी पूजा है, यही धर्म है। उपदेश किया तुम उत्तिष्ठ परंतप और मार इनको, नहीं कह रहे। तो हमें अपने कर्तव्य को कर्म कहा, हम जो भी कार्य कर रहे हैं ये हमारा कर्तव्य। ये हमें अच्छा लगा, आपने कहा कि हम उसको बहुत प्रधान कर देते हैं। हाँ, करना ही चाहिए ईमानदारी से, ऑफिस में, व्यापार में, जिस कर्तव्य में तुम्हें मिला है उस समय लाभ और हानि का विषय नहीं है, उस समय अपने कर्तव्य का निर्वाह करने का विषय है। और अगर ऐसा नाम जप करते हुए कर ले गए तो यही भगवत प्राप्ति का हेतु हो जाएगा। कर्तव्य भगवत प्राप्ति करा देता है पक्का।
आर्यन रघुवंशी।
राधे राधे महाराज जी।
राधे राधे गुरुदेव। <clears throat> गुरुजी, विद्यार्थी होने के कारण नाम सेवा अष्टयाम सेवा पद्धति के अनुसार नहीं कर पाता, इसके बिना मुझे श्री जी की निकुंज सेवा।
नहीं, हम कभी ऐसा अष्टयाम सेवा पद्धति के लिए विद्यार्थी और गृहस्थ के लिए आदेश ही नहीं करते, क्योंकि आठों याम सेवा तो हम विरक्तों की है।